हम बात करने वाले हैं, भारत की विदेश नीती में पिछले कुछ सालों में हुए बड़े बदलावों के बारे में, हमारे विदेश मंत्री, डॉक्टर S. जैशंकर ने इस हफते मुंबई में कुछ खास बाते साजह की, जो हमारे देश के विकास में नई उम्मीदे और नई इशा लेकर आई है, तो चलिए, इस पर विस्तार से नजर डालते हैं। बलकि हमारा उदेश अपने नागरिकों के हितों की रक्षा करना और उन्हें विदेशों में भी सहयोग करते रहने का भी है। हमारे देश का नेत्रित्व, प्रधान मंत्री से लेकर विदेश मंत्राले तक ये सुनिश्चित कर रहा है कि भारत की वैश्विक स्थिती लगातार मजबूत होती रहे। आज भारत को एक ऐसे देश के रूप में देखा जा रहा है, जो अपनी बात मजबूती से रखता है और जिसका विश्व के महित्वपूर्ण मुद्दों पर असर पड़ता है। प्रवासी भारतिये आज हर शेत्र में योगदान दे रहे है। चाहे वो बिजनिस हो, आईटी हो या शिक्षा का शेत्र ही क्यों ना, सरकार ने कई ऐसी नीतियां बनाई है जो हमारे प्रवासी भारतियों के अधिकारों की रक्षा करती है और उन्हें विदेशों में भी स खलाई का ध्यान रख रही है, बलकि उनके और हमारे देश के बीच का संबंध भी मजबूत कर रही है। चलिए, अब बात करते हैं ग्लोबल मारकिट में भारतियों व्यवसायों की। प्रधान मंत्री मोदी ने भी अपने विदेश दौरे के दौरान कई बड़ी-बड़ी कंपनियों के CEO के साथ पैचके की। इसका उदेश था कि वे हमारे देश में निवेश करें, जिससे भारतिये व्यापारों को फाइदा हो और रोजगार के नए अफसर उत्पन हो। इससे ना केवल हमारे बिजनिस का विस्तार होगा, बलकि हमारे युवाओं के लिए रोजगार के नए रास्ते भी खुलेंगे। वैश्विक रोजगार बाजार में भारतियों की बरती पहुंच से आज केवल भारत में ही नहीं, बलकि देश के लोगों के पास विदेशों में भी नौकरी के अच्छे मौके हैं। इसके अलावा, डॉक्टर जैशंकर ने महाराष्टर के योगदान पर भी अपने विचार साजा की। उन्होंने कहा कि महाराष्टर का विकास भारत की पूरी विकास यात्रा का एक महित्वपूर्ण हिस्सा है। महाराष्टर में जितनी इंडस्ट्री और इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रोथ हो रहा है, वे भारत की अर्थ विवस्था को मजबूत बनाने में महित्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। मुंबई, जो महाराष्टर की राजधानी है, वह भारत की आर्थिक राजधानी के रूप में भी जानी जाती है, और इस शहर का विकास पूरे भारत के विकास को प्रभावित करता है। तो दोस्तों, ये थी भारत की विदेश नीती और विकास के उन नए आयामों की एक विस्तारित जलत, जो हमारे देश को विश्वस्तर पर एक नई पहचान दे रहा है। आज भारत की विदेश नीती हमारे हितों की रक्षा करने के साथ साथ हमें नए अफसर भी दे रहा है। ये बदलाव भारत के विकास का ही हिस्सा है और ये हम सब भारतियों के लिए गर्व की बात है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक् के लिए धन्यवाद।